Hello everyone, this is Aditi and once again a very warm welcome to Current Affairs by Ravi YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में जो है हम एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं। टॉपिक का नाम है vartman me kon kya hai 2024। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके सभी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। हर एग्जाम में जो है आपको इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में जो है हम ए टू जेड तक की सभी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स डिस्कस करने वाले हैं। एकदम सीरियल वाइज जो है हम उन अपॉइंटमेंट्स को देखेंगे। देखिए, आप वीडियो में देख सकते हैं किस प्रकार से मैंने आज के क्वेश्चंस जो हैं कवर करे हैं। तो आपके लिए जो है ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाली है। इसमें जितने भी इंडिया के महत्वपूर्ण पद हैं और उन पे जो जो अभी हाल फिलहाल में नियुक्त हुए हैं उन सभी के बारे में आपको बताऊंगी, ठीक है। तो वीडियो को आपने कंप्लीट देखना है एंड तक और लास्ट में मुझे टू क्वेश्चंस का आंसर भी आपने देना है कमेंट सेक्शन में। स्टार्ट करने से पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आपको डेली Current Affairs पढ़ना है, ठीक है, तो हमारे इसी चैनल के ऊपर आपको सुबह जो है छः बजे जो है आपको डेली Current Affairs की क्लास करवाई जाती है आपके Ravi Sir के द्वारा, ठीक है। तो डेली बेसिस पे अगर आपको Current Affairs पढ़ना है तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। एकदम जो है आपको बेनिफिशियल कंटेंट हमारे चैनल पे प्रोवाइड करवाया जाता है। और फ्रेंड्स, अगर आप न्यू स्टूडेंट हैं, फर्स्ट टाइम ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारा चैनल जो है आपके सभी अपकमिंग एग्जाम्स में आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद करने वाला है। और भी कई प्रकार के जो है टॉपिक वाइज Current Affairs हमारे चैनल पर प्रोवाइड करवाए जाते हैं आपको, और बाकी भी जो आपकी जीएस की वीडियोस रहती हैं वो भी हम प्रोवाइड करवाते हैं। तो चलिए आज के सेशन की तरफ आते हैं। तो सबसे पहले जो है हम संवैधानिक पदाधिकारी के बारे में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, करंट में हमारे जो प्रधानमंत्री है देश के, ठीक है, उनका नाम है नरेंद्र मोदी जी। अगर बात करें ये कौन से नंबर के प्रधानमंत्री हैं हमारे, तो ये हैं पंद्रहवें नंबर के। राष्ट्रपति की तरफ आते हैं तो हमारे देश की करंट राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू जी, जो कि संथाल जनजाति से हैं और पंद्रहवीं ही जे राष्ट्रपति हैं। वहीं बात करें अगर हमारे उपराष्ट्रपति की, तो उपराष्ट्रपति हैं हमारे जगदीप धनखड़ जी, ठीक है। कौन से नंबर के हैं? चौदहवें नंबर के हैं। आपकी एग्जाम में जो है क्वेश्चन ऐसे पूछ लिया जा सकता है कि जो पंद्रहवीं नंबर की राष्ट्रपति हैं वो कौन है इंडिया की, ठीक है, चौदहवें उपराष्ट्रपति कौन है, या फिर उपराष्ट्रपति जो जगदीप धनखड़ जी हैं ये इंडिया के कौन से नंबर के उपराष्ट्रपति है, ठीक है। नेक्स्ट अब आते हैं निर्वाचन पदाधिकारियों की तरफ। तो देखिए, जो हमारे मुख्य निर्वाचन आयुक्त है ना, यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर, वो है राजीव कुमार। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं फ्रेंड्स। वहीं इनसे निचला पद आ जाता है आपका निर्वाचन आयुक्त का। तो हमारे करंट में दो निर्वाचन आयुक्त हैं, ठीक है। नाम आपको ध्यान में रखने हैं, ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू। इमेज के थ्रू आप देख सकते हैं। नेक्स्ट अब आते हैं न्यायिक प्रमुख की ओर। तो हमारे जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं करंट में, जिन्हें कि हम हिंदी में कहते हैं मुख्य न्यायाधीश, वो है फ्रेंड्स धनंजय जशवंत चंद्रचूड़, जिन्हें कि आप डी वाई चंद्रचूड़ के नाम से भी जानते हैं। और ये जो हैं ये हमारे पचासवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश हैं। वहीं अगर बात करें हमारे करंट अटॉर्नी जनरल की, यानी कि महान्यायवादी की, तो उनका नाम है आर वेंकट रमनी।
नेक्स्ट अब आते हैं हम हमारे देश के सीडीएस की ओर। तो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है जो कि हमारे करंट में, वो है लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान जी। फर्स्ट जो हमारे सीडीएस थे उनका नाम था विपिन रावत जी। वहीं अगर बात करें नौसेना अध्यक्ष की, तो फ्रेंड्स ये रिसेंट में ही अपॉइंट हुए हैं, इनका नाम है दिनेश कुमार त्रिपाठी और ये जो है ये छब्बीसवें नंबर के नौसेना अध्यक्ष हैं। वहीं अगर बात करें वायुसेना अध्यक्ष की, तो उनका नाम है विवेक राम चौधरी। कौन से नंबर के वायुसेना अध्यक्ष हैं? सत्ताईसवें नंबर के। करंट जो हमारे थल सेना अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स, उनका नाम है जनरल मनोज पांडे। कौन से नंबर के हैं? उनतीसवें नंबर के। नेक्स्ट अब जानते हैं न्यायिक प्रमुख के बारे में। तो जो हमारे कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल है ना फ्रेंड्स, जिन्हें कि हम नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कहते हैं, वो है करंट में गिरीश चंद्र मुर्मू जी। नेक्स्ट अब डिस्कस करेंगे हम नीति आयोग में कौन क्या है वर्तमान में। तो नीति आयोग के जो करंट अध्यक्ष हैं वो है हमारे देश के पीएम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। वहीं जो नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं उनका नाम है सुमन बेरी। करंट सीईओ हैं नीति आयोग के बीवीआर सुब्रमण्यम। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे संसदीय प्रमुख की। तो फ्रेंड्स जो हमारे लोकसभा अध्यक्ष हैं सेवनटीन्थ नंबर के हैं ये, इनका नाम है ओम बिरला। लोकसभा महासचिव की बात करें तो इनका नाम है उत्पल कुमार सिंह। नेक्स्ट अब हम जानेंगे राज्यसभा में वर्तमान में कौन क्या है। तो करंट जो है जगदीप धनखड़ जी जो कि हमारे उपराष्ट्रपति हैं, ये जो है फ्रेंड्स ये राज्यसभा के सभापति भी हैं, ठीक है। अगर हम बात करें राज्यसभा के उपसभापति की तो उनका नाम है हरिवंश नारायण सिंह। फ्रेंड्स आपने जो है मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है कि आज की वीडियो जो है आपको कैसी लगी, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा मेहनत से जो है आपके लिए हमने ये फाइल रेडी करी है, तो आपने जो है कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर देना है कि वीडियो आपको कैसा लगा। और अगर आप न्यू स्टूडेंट हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं बार बार ऐसा बोल रही हूँ क्योंकि ये चैनल जो है आपको काफ़ी आगे तक लेकर जाएगा। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे आरबीआई की, जिसे कि भारतीय रिजर्व बैंक कहा जाता है। तो आरबीआई के जो करंट गवर्नर हैं फ्रेंड्स उनका नाम है शक्तिकांत दास। बात करें आरबीआई की डिप्टी गवर्नर्स की, तो आरबीआई की करंट में चार डिप्टी गवर्नर्स हैं, उनके नाम देखते हैं। तो टी रविशंकर, स्वामीनाथन जानकी रमन, एम डी बात्रा और एम राजेश्वर राव जो हैं ये चार डिप्टी गवर्नर हैं आरबीआई के। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे स्पेस एजेंसी और रक्षा एजेंसी के प्रमुखों के बारे में। तो करंट में जो इसरो के अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स उनका नाम है एस सोमनाथ। इसरो को हिंदी में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के नाम से जाना जाता है। वहीं अगर बात करें रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ की करंट अध्यक्ष हैं समीर वी कामत।
नेक्स्ट अब हम जानेंगे स्टॉक एक्सचेंज में कौन क्या है के बारे में। तो देखिए बीएसई यानी कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की जो फ्रेंड्स अध्यक्ष है करंट में, उनका नाम है प्रमोद अग्रवाल और बीएसई के जो एमडी और सीईओ हैं उनका नाम है सुंदर रमन राममूर्ति। वहीं अगर बात करें सेबी की यानी कि भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड की, तो फ्रेंड्स इसकी जो अध्यक्ष हैं करंट वो है माधवी पुरी बुच। नेक्स्ट अब बात करेंगे एनएसई की यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की, तो इसकी जो अध्यक्ष है उनका नाम है गिरीश चंद्र चतुर्वेदी। एमडी और सीईओ कौन है? आशीष कुमार चौहान। नेक्स्ट बात करेंगे फ्रेंड्स हम शैक्षणिक संस्थान के प्रमुखों की। तो देखिए स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी कि एसएससी के जो अध्यक्ष हैं करंट उनका नाम है राकेश रंजन। वहीं सीबीएसई के जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है राहुल सिंह। यूपीएससी के जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है मनोज सोनी। नेक्स्ट अब हम जानेंगे महारत्न कंपनियों में कौन क्या है वर्तमान में। तो महारत्न कंपनियां जो है ये करंट में तेरह महारत्न कंपनियां हैं और फ्रेंड्स इनके बारे में जान लेते हैं। तो भारत हैवी इलेक्ट्रिक्स लिमिटेड यानी कि भेल के जो सीएमडी हैं उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है कोप्पू सदाशिव मूर्ति। वहीं अगर बात करें बीपीसीएल की, तो बीपीसीएल के करंट अध्यक्ष और एमडी हैं जी Krishna Kumar. Coal India limited जो है फ्रेंड्स इसके करंट अध्यक्ष हैं प्रमोद अग्रवाल। भारतीय गैस प्राधिकरण लिमिटेड के जो करंट अध्यक्ष हैं उनका नाम है संदीप कुमार गुप्ता। वहीं फ्रेंड्स अगर बात करें एचपीसीएल की, तो इसके अध्यक्ष हैं पुष्प कुमार जोशी। आईओसीएल यानी कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड, इसके जो करंट अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स उनका नाम है श्रीकांत माधव वैद्य। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं एनटीपीसी को। तो एनटीपीसी के जो सीईओ हैं उनका नाम है गुरदीप सिंह। तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम यानी कि ओएनजीसी के जो करंट अध्यक्ष हैं उनका नाम है अरुण कुमार। वहीं अगर बात करें power grid corporation of India की, तो इसके अध्यक्ष का क्या नाम है? आर के त्यागी। फ्रेंड्स आप जो है इन्हें इमेज के थ्रू भी देख सकते हैं। नेक्स्ट अब बात करेंगे हम सेल की यानी कि steel authority of India limited की, तो इसके जो करंट अध्यक्ष हैं उनका नाम है अमरेंदु प्रकाश। वहीं फ्रेंड्स पीएफसी की जो अध्यक्ष और एमडी हैं उनका नाम है परमिंदर चोपड़ा और आरईसी के जो सीएमडी हैं उनका नाम है विवेक कुमार देवांगन। नेक्स्ट बात करेंगे ऑयल इंडिया लिमिटेड की, तो ऑयल इंडिया लिमिटेड के जो करंट अध्यक्ष और एमडी हैं इनका नाम है रंजीत रथ। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। तो अब हम जानेंगे नवरत्न कंपनियों के में जो वर्तमान में कौन क्या है। तो करंट में 19 नवरत्न कंपनियां हैं, तो इसमें उनके अध्यक्ष हम जो है डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट देखिए आपका है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के अध्यक्ष कौन है, तो इनका नाम है भानु प्रकाश श्रीवास्तव। नेक्स्ट की तरफ आते हैं तो container corporation of India limited के अध्यक्ष का क्या नाम है? Right answer is Sanjay Swaroop.
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड के अध्यक्ष कौन है? Right answer is Vartika Shukla. Next is Hindustan Aeronautics Limited के अध्यक्ष का क्या नाम है? राइट आंसर रहेगा अशोक नायक। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, महानगर टेलीफोन निगम लिमिटेड के अध्यक्ष कौन है? तो इनका नाम है सुनील कुमार। वहीं फ्रेंड्स जो श्रीधर पात्रा हैं ये नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड के अध्यक्ष हैं और के पी एम स्वामी जो हैं ये national buildings construction corporation limited की करंट अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं तो नेवेली लिग्नाइट कॉर्पोरेशन लिमिटेड के जो अध्यक्ष हैं वर्तमान में उनका नाम है प्रसन्ना कुमार मोटुपल्ली। वहीं अगर बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की तो देखिए राष्ट्रीय खनिज विकास निगम के अध्यक्ष का क्या नाम है? तो इनका नाम है सुमित देव। नेक्स्ट आपका है राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड के अध्यक्ष कौन है? Right answer is P Madhusudan. Shipping corporation of India के अध्यक्ष का क्या नाम है? तो इनका नाम है दिनेश कुमार त्यागी। वहीं फ्रेंड्स रेल विकास निगम लिमिटेड जो है इसके करंट अध्यक्ष हैं प्रदीप गौड़। ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के अध्यक्ष जो है उनका नाम है अरुण कुमार सिंह और राष्ट्रीय केमिकल और फर्टिलाइजर लिमिटेड के अध्यक्ष हैं श्रीनिवास मुदगेरिकर। फ्रेंड्स इन जो है थ्योरी पार्ट के बाद जो है हम इंपॉर्टेंट एमसीक्यू का सेशन भी डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें कि मैं आपको टॉप 80 क्वेश्चंस करवाऊंगी, तो आप वीडियो के साथ एंड तक बने रहिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो इरकॉन इंटरनेशनल लिमिटेड के जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है ब्रिजेश कुमार गुप्ता और ये इसके सीईओ भी हैं। राइट्स लिमिटेड के अध्यक्ष का नाम है राहुल मित्तल। वहीं फ्रेंड्स नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड जो है इसके अध्यक्ष हैं यू सरवनन। भारतीय अक्षय बोर्ड विकास सॉरी अक्षय ऊर्जा विकास एजेंसी लिमिटेड के अध्यक्ष का नाम है प्रदीप कुमार दास और ये जो है ये इसके सीएमडी भी हैं। वहीं friends housing and urban development corporation limited जो है इसके अध्यक्ष और सीएमडी हैं संजय कुलश्रेष्ठ। अब हम जानेंगे गुप्तचर और जांच संगठनों के प्रमुख के बारे में, तो आइए देखते हैं। तो देखिए केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई के जो आपके निदेशक हैं फ्रेंड्स उनका नाम है प्रवीण सूद। इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी कि आईबी के प्रमुख कौन है? तो उनका नाम है तपन कुमार डेका। प्रवर्तन निदेशालय के निदेशक का नाम है राहुल नवीन और रो यानी कि रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के प्रमुख है रवि सिन्हा। ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। केंद्रीय सतर्कता आयोग के अध्यक्ष जो हैं फ्रेंड्स वो हैं आपके प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट अब बात करते हैं प्रमुख आयोगों के अध्यक्षों की। देखिए राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है अंतर सिंह आर्य। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष हैं किशोर मकवाना। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष हैं इकबाल सिंह लालपुरा। राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स रेखा शर्मा। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं अरुण कुमार मिश्रा। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष हैं प्रियांक कानून गो। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के जो अध्यक्ष हैं करंट में उनका नाम है हंसराज गंगाराम अहीर।
नेक्स्ट अब बात करेंगे अर्धसैनिक बलों के प्रमुखों के बारे में। तो देखिए सीआरपीएफ यानी कि केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के जो महानिदेशक है करंट में, उनका नाम है अनीश दयाल सिंह। वहीं फ्रेंड्स भारत तिब्बत सीमा पुलिस यानी कि आईटीबीपी के महानिदेशक है राहुल रसगोत्रा, ये न्यू अपॉइंट हुए थे। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के महानिदेशक हैं दलजीत सिंह चौधरी। आरपीएफ यानी कि रेलवे सुरक्षा बल के जो महानिदेशक हैं उनका नाम है मनोज यादव। सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ के जो करंट महानिदेशक हैं उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है नितिन अग्रवाल। नेक्स्ट एक बात करते हैं राष्ट्रीय कैडेट कोर के महानिदेशक की, तो इनका नाम है गुरबीर पाल सिंह। भारतीय तटरक्षक बल के जो महानिदेशक हैं फ्रेंड्स ये हैं राकेश पाल। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, और अगर आप चैनल पर न्यू है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये थे हमारा कुछ थ्योरी पार्ट जिसमें कि हमने काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखे। अब हम इंपॉर्टेंट एमसीक्यू का सेशन करेंगे, इससे जो है आपका क्विक रिवीजन होगा और इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के सेशन में हम जो है एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी कवर करते चलेंगे। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं वेरी फर्स्ट क्वेश्चन के साथ एमसीक्यू के। देखिए Indian farmers fertiliser cooperative cooperative के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो राइट आंसर आपका इस क्वेश्चन का क्या रहेगा friends? Option number A Dilip Sanghani को। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं तो उर्वरक क्षेत्र की अग्रणी company Indian farmers fertiliser cooperative के नए चेयरमैन के रूप में जो है फ्रेंड्स दिलीप संघानी को चुना गया है। वे जो हैं ये पहले इफ्को के उपाध्यक्ष के पद पर कार्यरत थे। इसके साथ ही बलवीर सिंह को जो है उपाध्यक्ष चुना गया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वर्ष 2024 में भारत के जो नए नौसेना प्रमुख के रूप में नियुक्त हुए हैं उनका क्या नाम है? तो भारत के नए नौसेना प्रमुख बन गए हैं Dinesh Kumar Tripathi. Option number A correct answer रहेगा। भारतीय नौसेना की बात है ये क्वेश्चन में, आइए इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लेते हैं। तो भारतीय नौसेना की स्थापना हुई थी 26 जनवरी 1950 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में। और हर वर्ष हम नौसेना दिवस सेलिब्रेट करते हैं 4 दिसंबर को। करंट में जो फ्रेंड्स भारतीय नौसेना के नए उप प्रमुख हैं उनका नाम है कृष्णा स्वामीनाथन। नेक्स्ट इस वर्ष 2024 में भारतीय कुश्ती महासंघ के एथलीट आयोग के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? Right answer option number A है नरसिंह पंचम यादव को। भारतीय कुश्ती महासंघ जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी 1967 में, मुख्यालय इसके नई दिल्ली में है और करंट अध्यक्ष हैं संजय सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो ईदाशीषा नोंगरांग जो है फ्रेंड्स इन्हें किस राज्य की पहली महिला पुलिस महानिदेशक यानी कि डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस नियुक्त किया गया? तो इन्हें जो है मेघालय की पहली महिला डीजीपी के रूप में नियुक्ति मिली है। नाम है इनका ईदाशीषा नोंगरांग। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। नेक्स्ट है केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई ने अतिरिक्त निदेशक के रूप में जो है वो किसे नियुक्त किया? Right answer option number C रहेगा, ए एंड बी दोनों। तो ए why we Krishna और एन वेणुगोपाल जो है इन्हें सीबीआई ने अतिरिक्त निदेशक के रूप में नियुक्ति दी है।
नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अध्यक्ष के रूप में जो है फ्रेंड्स किसे नियुक्त किया गया? तो राइट आंसर आपका इस क्वेश्चन का क्या रहेगा? Option number A Kapil Sibal को। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के प्रधान महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? Right answer option number D है शेफाली बी शरण जो है फ्रेंड्स इन्हें प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के प्रधान महानिदेशक के रूप में नियुक्ति मिली है। पीआईबी जो है इसका गठन करा गया था जून 1919 में। मुख्यालय की बात करें तो वो है नई दिल्ली में। सूचना एवं प्रसारण मंत्री जो है करंट में हमारे फ्रेंड्स उनका नाम है अनुराग ठाकुर। नेक्स्ट आपका किसे आकाशवाणी समाचार के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? Right answer option number A है मौसमी चक्रवर्ती को। नेक्स्ट क्वेश्चन, मार्च 2024 में ऑटोमोटिव टायर मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन का जो नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया वो किसे नियुक्त किया गया? Right answer option number B है अर्नब बनर्जी को। नेक्स्ट देखिए, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की जो पहली महिला कुलपति के रूप में नियुक्त हुई हैं उनका क्या नाम है? तो इनका नाम है Naima Khatun. Option number C आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा। इन्हें जो है फ्रेंड्स अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति के रूप में नियुक्ति दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, किसे वस्तु एवं सेवा कर अपीलीय न्यायाधिकरण का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? Right answer option number A है आपका संजय कुमार मिश्रा को। नेक्स्ट देखिए, किसे राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? Right answer option number C है नलिन प्रभात को। बात करें फ्रेंड्स एनएसजी की स्थापना की तो एनएसजी की स्थापना हुई थी 16 अक्टूबर 1984 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, अप्रैल 2024 में associated chambers of commerce and industry of India यानी कि एसोचैम के जो नए अध्यक्ष बने हैं उनका क्या नाम है? तो इनका नाम है संजय नायर, यानी कि option number A correct answer रहेगा। एसोचैम जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी 1920 में और मुख्यालय है इसके नई दिल्ली में। नेक्स्ट देखिए, भारत के जो नए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक बने हैं यानी कि सीएजी वो कौन बने हैं? तो वो आपके बन गए हैं Girish Chandra Murmu. Option number B right answer रहेगा। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं तो किसे आयुष मंत्रालय में निदेशक नियुक्त किया गया? Right answer option number D है सुबोध कुमार को। Next question, Coromandel international limited के कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में जो है फ्रेंड्स किसे नियुक्त किया गया? Right answer option number A है अरुण अलगप्पन जो है फ्रेंड्स इन्हें कोरोमंडल इंटरनेशनल लिमिटेड के कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति मिली है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कुछ डिस्कस करते हैं क्वेश्चन से जुड़े हुए। तो पूर्व कार्यकारी उपाध्यक्ष अरुण अलगप्पन को कंपनी के कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में नियुक्त और फिर से नामित किया गया है। अरुण अलगप्पन की नियुक्ति जो है ये ए वेल्यान के सेवानिवृत्त होने के बाद हुई है। कोरोमंडल इंटरनेशनल लिमिटेड जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना की गई थी 1961 में। बात करें इसके मुख्यालय की तो वो है हैदराबाद में।
नेक्स्ट है आपका, किसे न्यू इंडिया इंश्योरेंस के अगले अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक यानी कि सीएमडी के रूप में नियुक्ति मिली? Right answer option number A है आपका गिरिजा सुब्रमण्यम को। न्यू इंडिया इंश्योरेंस जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना की गई थी 23 जुलाई 1919 को। मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? मुंबई, महाराष्ट्र में। नेक्स्ट देखिए, लोकपाल का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? Right answer option number A है अजय मानविक मानिक राव खानविलकर को जो है लोकपाल का नया अध्यक्ष नियुक्त करा गया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सूरत डायमंड बोर्स के जो नए अध्यक्ष बने उनका क्या नाम है? तो इनका नाम है Govind Dholakia. Option number A आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मार्च 2024 में फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन की अध्यक्ष कौन नियुक्त हुई? Right answer option number B है जयश्री दास वर्मा। नेक्स्ट देखिए, किसे डाक विभाग का सचिव नियुक्त किया गया है? तो डाक विभाग का जो नया सचिव बन गई है फ्रेंड्स, वो बन गई है Vandita Kaul. Option number G B जो है आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा। भारतीय डाक जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना की गई थी एक अक्टूबर 1854 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। करंट में जो इसके प्रमुख मंत्री हैं उनका नाम है अश्विनी वैष्णव और ये जो है ये संचार मंत्री भी हैं। नेक्स्ट आपका अप्रैल 2024 में S J V N limited का अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया? तो राइट आंसर आपका इस क्वेश्चन का रहेगा option number A Sushil Sharma को। एस जे वी एन जो है फ्रेंड्स, इसकी फुल फॉर्म होती है सतलुज जल विद्युत निगम। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम के कोच के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Right answer option number A रहेगा हरेंद्र सिंह को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अप्रैल 2024 में सोलहवें वित्त आयोग का सदस्य जो है फ्रेंड्स वो किसे नियुक्त किया गया? तो right answer option number A रहेगा मनोज पांडे को जो है अप्रैल 2024 में सोलहवें वित्त आयोग के सदस्य के रूप में नियुक्ति मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो अप्रैल 2024 में जो विशेष सुरक्षा समूह यानी कि एसपीजी के महानिरीक्षक के रूप में फ्रेंड्स नियुक्त हुए हैं उनका क्या नाम है? तो इनका नाम है Lav Kumar. Option number B correct answer रहेगा। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। Next question, Konkan railway corporation limited का नया अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया? Right answer option number A है संतोष कुमार झा को। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो 1992 बैच के भारतीय रेलवे यातायात सेवा अधिकारी हैं फ्रेंड्स संतोष कुमार झा और इन्हें जो है कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन लिमिटेड के सीएमडी के रूप में नियुक्ति मिली है। कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन लिमिटेड जो है ये आपका स्थापित हुआ था 19 जुलाई 1990 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई मुंबई, महाराष्ट्र में। नेक्स्ट देखिए, किसे आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय में निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया? Right answer option number B है सुनील कुमार यादव को।
आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना हुई थी 1952 को। मुख्यालय कहाँ पे है? तो मुख्यालय है नई दिल्ली के निर्माण भवन में। कैबिनेट मंत्री है इसके करंट में friends Hardeep Singh Puri. Next question है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग यानी कि एनसीएससी का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? Right answer option number B है आपका किशोर मकवाना को। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना हुई थी 1978 को। ये जो है ये एक संवैधानिक निकाय है जो कि साल 2003 में हुए 89th संविधान संशोधन के तहत राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आयोग को दो अलग-अलग आयोगों में बांटा गया। ये दो आयोग हैं राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, अनुसूचित जनजाति आयोग। नेक्स्ट आपका इंडियन स्टील एसोसिएशन के नए अध्यक्ष कौन बने? Right answer option number A है नवीन जिंदल। तो नवीन जिंदल जो है इन्हें आईएसए के नए अध्यक्ष अपॉइंट किया गया है। आईएसए जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना हुई थी 2014 में, नई दिल्ली में इसकी जो है मुख्यालय है। इंडियन स्टील एसोसिएशन के अनुसार ये भारत के कच्चे इस्पात उत्पादन के पैंसठ प्रतिशत भाग का जो है वो प्रतिनिधित्व करते हैं। नेक्स्ट देखिए, वर्ष 2024 में किसे भारतीय वैक्सीन निर्माता संघ का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? Right answer option number C है आपका कृष्ण एला को। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो प्रसार भारती के जो नए अध्यक्ष बन गए उनका क्या नाम है? Important question. Right answer option number D है नवनीत कुमार सहगल जो हैं ये प्रसार भारती के नए अध्यक्ष बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी की जो करंट अध्यक्ष है उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है Madhabi Puri Buch. Option number D right answer रहेगा। सेबी जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना की गई थी 12 अप्रैल 1988 को। मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय सतर्कता आयोग यानी कि सीवीसी का सतर्कता आयुक्त जो है वो किसे नियुक्त किया गया? Right answer option number A है ए एस राजीव को। नेक्स्ट देखिए, federation of Indian export organisation का नया अध्यक्ष जो है वो किसे नियुक्त किया गया है? Right answer option number B है आपका अश्विनी कुमार जो है फ्रेंड्स, इन्हें एफ आई ई ओ का जो है नया अध्यक्ष बनाया गया है। एफ आई ई ओ जो है फ्रेंड्स, इसके महानिदेशक एवं सी ई ओ जो है करंट में उनका नाम है डॉक्टर अजय सहाय। इसका गठन की बात करें तो गठन करा गया था 1965 में और मुख्यालय जो है वो नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय सेना के नए उप प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया? Right answer option number A है उपेंद्र द्विवेदी को। तो भारतीय थल सेना जो है फ्रेंड्स, इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। स्थापना हुई थी भारतीय थल सेना की 26 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, भारत के जो नए मुख्य चुनाव आयुक्त बने उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है Rajiv Kumar. Option number B right answer रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मार्च 2024 में जो है फ्रेंड्स ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू को जो है चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया था।
बात करें करंट में हमारे उपचुनाव आयुक्त की, तो उनका नाम है अजय भादु। भारतीय निर्वाचन आयोग जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना की गई थी 25 जनवरी 1950 को, मुख्यालय है नई दिल्ली में। फ्रेंड्स आपको जो है मैं एक वीडियो में काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करवा रही हूँ, इसलिए आपने वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना है और कमेंट सेक्शन में आप हमें बता सकते हैं कि वीडियो आपको कैसा लगा और नेक्स्ट वीडियो आपको जिस भी टॉपिक पे चाहिए आप ये भी हमारे साथ बता सकते हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि लास्ट में मैं आपको जो है बताऊंगी कि आप हमारी पेड eBooks जो हैं वो कैसे बाई कर सकते हैं Current Affairs की। बाकी फ्री पीडीएफ आप वीडियो का कैसे ले सकते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे वीडियो के एंड में, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं तो मार्च 2024 में किसे चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया? Right answer option number C है उपयुक्त दोनों, ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू को। नेक्स्ट देखिए, संसद सुरक्षा का प्रमुख जो है वो किसे नियुक्त किया गया? Right answer option number A है आपका अनुराग अग्रवाल को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर रहेगा आपका option number C Anil Kumar Lahoti को। और फ्रेंड्स जो भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण है इसकी जो स्थापना है वो करी गई थी 20 फेब 1997 को और मुख्यालय इसके कहाँ पे है? दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं हमारे, तो देखिए भारतीय ओलंपिक संघ के जो नए सीईओ बने हैं उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है Raghuram Iyer. Option number D आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा। अगर बात करें इसके अध्यक्ष की, भारतीय ओलंपिक संघ की, तो उनका क्या नाम है? उनका नाम है फ्रेंड्स पीटी उषा। स्थापना इसकी करी गई थी 1927 में, मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। और भारतीय ओलंपिक संघ के जो संस्थापक थे उनका नाम था हैरी बक और ऑर्थर नॉयरेन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई के जो नए अध्यक्ष बने उनका क्या नाम है? Right answer option number D है राहुल सिंह। क्वेश्चन देखिए, संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूएनए में जो भारत के स्थायी प्रतिनिधि बने हैं फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है Arindam Bagchi. Option number B आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा। संयुक्त राष्ट्र से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। तो देखिए इसकी स्थापना जो है ये 24 अक्टूबर 1945 को करी गई थी, मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। करंट अध्यक्ष हैं इसके एंटोनियो गुटेरस। नेक्स्ट क्वेश्चन, सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी के महानिदेशक कौन बने? तो राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी, जी हाँ, दलजीत सिंह चौधरी जो हैं ये एसएसबी के नए महानिदेशक अपॉइंट हो गए हैं। सशस्त्र सीमा बल जो है फ्रेंड्स इसका आदर्श वाक्य है सेवा, सुरक्षा और भाईचारा। बात करें इसके मुख्यालय की, वो आपका है नई दिल्ली में। इसका जो गठन है एसएसबी का वो किया गया था 20 दिसंबर 1963 को। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका, केंद्रीय सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष जो है वो किसे नियुक्त किया? Right answer option number B है आपका डॉक्टर अरविंद पनगड़िया को।
वित्त आयोग के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बता देती हूँ। तो वित्त आयोग जो है ये एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत जो है इसका प्रावधान दिया गया है। केंद्र और राज्यों के बीच जो है फ्रेंड्स पैसा कितना बटेगा, कैसे बटेगा, इसकी जो देखरेख है वो आपका करता है वित्त आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो केंद्र सरकार ने जो है केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी कि सीआरपीएफ का जो नया डीजी अपॉइंट करा है वो किसे अपॉइंट करा है? Right answer option number A है आपका अनीश दयाल सिंह को। सीआरपीएफ जो है इसकी स्थापना 1939 को हुई थी, मुख्यालय नई दिल्ली में है। करंट महानिदेशक हैं अनीश दयाल सिंह। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी कि सीआईएसएफ की जो प्रमुख बनने वाली पहली महिला बनी फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो इनका नाम है Neena Singh. Option number B right answer रहेगा। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। ये जो है फ्रेंड्स ये सीआईएसएफ की प्रमुख बनने वाली पहली महिला बनी है, इसलिए आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है ये क्वेश्चन। सीआईएसएफ से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जान लेते हैं, ठीक है, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन क्योंकि मैं आपको प्रोवाइड करवाती हूँ। तो देखिए स्थापना 1969 में हुई थी, मुख्यालय की बात करें नई दिल्ली में है, करंट अध्यक्ष बन गई हैं नीना सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ यानी कि फिक्की के जो नए अध्यक्ष अपॉइंट हुए हैं उनका क्या नाम है? Right answer option number B है अनीश शाह जो हैं फ्रेंड्स, इन्हें फिक्की के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति मिली है। फिक्की जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना 1927 को हुई थी, मुख्यालय जो है वो नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, केंद्र सरकार ने भारत तिब्बत सीमा पुलिस यानी कि आईटीबीपी का जो नया महानिदेशक अपॉइंट करा है वो किसे बनाया है? Option number B right answer रहेगा राहुल रसगोत्रा जो है फ्रेंड्स, इन्हें आईटीबीपी ने नया महानिदेशक अपॉइंट करा है। भारत तिब्बत सीमा पुलिस जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना की गई थी 24 अक्टूबर 1962 को, मुख्यालय है नई दिल्ली में। नेक्स्ट देखिए, भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त जो है वो कौन बने? Right answer option number A है Hiralal Samariya. Next question, research and analysis wing यानी कि रो के नए प्रमुख कौन बने? तो इनका नाम है Ravi Sinha. Option number B right answer रहेगा। फ्रेंड्स ये जो है ये रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के नए प्रमुख अपॉइंट हो गए हैं। रो की जो स्थापना है फ्रेंड्स की करी गई थी ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर 1968 को, और बात करें इसके हेडक्वार्टर्स की तो वो है आपके न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव कर लेते हैं। तो देखिए रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ कौन बनी? इनका नाम है Jaya Verma Sinha. Option number A right answer रहेगा। ये जो है ये रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ अपॉइंट हुई हैं। भारतीय रेलवे से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लेते हैं। तो इसकी स्थापना हुई थी 16 अप्रैल 1853 को, मुख्यालय नई दिल्ली में है। करंट रेलवे मंत्री हैं हमारे अश्विनी वैष्णव। नेक्स्ट देखिए, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के नए अध्यक्ष जो हैं वो कौन बने? Right answer option number D है जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव।
एनजीटी जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना हुई थी 18 अक्टूबर 2010 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं तो लगातार तीसरी बार जो है एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो option number A right answer रहेगा जय शाह जो है फ्रेंड्स, इन्हें लगातार थर्ड टाइम जो है एसीसी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति मिली है। एसीसी से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बता देती हूँ। तो एसीसी की स्थापना 19 सितंबर 1983 को हुई थी। मुख्यालय इसके हैं कोलंबो श्रीलंका में। अध्यक्ष है करंट में जय शाह। नेक्स्ट ये रक्षा मंत्रालय के नए महानिदेशक कौन बने? Right answer option number A है समीर कुमार सिन्हा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी 2024 में रेलवे बोर्ड के जो सचिव का पदभार है फ्रेंड्स वो किसने संभाला? Right answer option number D रहेगा अरुणा नायर जो है फ्रेंड्स, इन्होंने जनवरी 2024 में रेलवे बोर्ड के सचिव का पदभार जो है वो संभाला है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, विदेश मंत्रालय के जो नए प्रवक्ता बने उनका क्या नाम है? Right answer option number A है रणधीर जायसवाल। भारत के जो करंट विदेश मंत्री हैं वो भी आपको ध्यान में रखने हैं, सुब्रमण्यम जयशंकर इनका नाम है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? Right answer option number C है प्रमोद अग्रवाल जो है फ्रेंड्स, इन्हें बीएसई के नए अध्यक्ष बनाया गया है। बीएसई जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना करी गई थी 9 जुलाई 1875 को। मुख्यालय है मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का है, भारतीय वानिकी अनुसंधान शिक्षा परिषद की पहली महिला महानिदेशक जो है वो किसे बनाया गया? Right answer option number C है आपका श्रीमती कंचन देवी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के नए महासर्वेक्षक जो है फ्रेंड्स वो कौन बने? Right answer option number D है आपका हितेश कुमार एस मकवाना जो है ये भारत के नए महासर्वेक्षक अपॉइंट हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं तो सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ के जो 28वें नंबर के महानिदेशक बन गए हैं फ्रेंड्स, उनका नाम है Raghu Srinivasan. Option number D आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा। सीमा सड़क संगठन जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना सेवेंथ मई 1960 को हुई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, जेल महानिदेशक का पदभार किसने संभाला? Right answer option number A है महेश्वर दयाल ने। नेक्स्ट देखिए, रेलवे सुरक्षा बल सेवा यानी कि आरपीएफएस के जो नए महानिदेशक बन गए उनका क्या नाम है? Right answer option number C है आपका मनोज यादव। रेलवे सुरक्षा बल सेवा जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना हुई थी सितंबर 1959 को, मुख्यालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं तो भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान के जो नए अध्यक्ष बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट आंसर रहेगा, आर माधवन जो है इन्हें भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति मिली है। भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना करी गई थी 1960 में और इसके जो मुख्यालय हैं वो है पुणे महाराष्ट्र में।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत के जो सोलिसिटर जनरल बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer option number C है तुषार मेहता। नेक्स्ट देखिए, भारतीय तटरक्षक बल यानी कि आईसीजी के जो 25वें महानिदेशक बने हैं उनका क्या नाम है? Right answer option number C रहेगा राकेश पाल जो हैं ये आईसीजी के 25वें नंबर के महानिदेशक बन गए। आईसीजी से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं तो 1978 में ये स्थापित हुआ था, नई दिल्ली में इसके मुख्यालय हैं और अतिरिक्त महानिदेशक बन गए हैं एस परमेश। नेक्स्ट है आपका केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई के जो नए निदेशक बने उनका क्या नाम है? Right answer option number B रहेगा प्रवीण सूद जो है फ्रेंड की सीबीआई के नए निदेशक अपॉइंट हो गए हैं। सीबीआई के मुख्यालय जो है वो नई दिल्ली में है और 1 अप्रैल 1963 को जो है इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट आपका भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के जो चौदहवें निदेशक बने वो कौन बने? Right answer option number A है विवेक भसीन। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जानते हैं तो इसकी स्थापना हुई थी 3 जनवरी 1954 को, मुख्यालय है मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, तो देखिए भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी कि सीसीआई की पहली महिला अध्यक्ष जो है वो कौन बनी? तो इनका नाम है friends Ravneet Kaur. Option number C right answer रहेगा। सीसीआई जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी 14 अक्टूबर 2003 को और इसके जो हेडक्वार्टर्स हैं वो है दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो देखिए भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण यानी कि जीएसआई के जो नए महानिदेशक बन गए हैं फ्रेंड्स वो कौन बन गए हैं? तो ऑप्शन नंबर डी आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा, जनार्दन प्रसाद जो है इन्हें जीएसआई के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्ति मिली है। जीएसआई जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी 4 मार्च 1851 को, मुख्यालय है कोलकाता में। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई के जो नए अध्यक्ष बने उनका क्या नाम है? Right answer option number A है रोजर बिन्नी। बीसीसीआई जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी 1928 को, मुख्यालय है मुंबई में, करंट सचिव हैं जय शाह और उपाध्यक्ष हैं राजीव शुक्ला। नेक्स्ट आपका राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी के नए महानिदेशक कौन बने? Right answer is option number A Subodh Kumar. तो सुबोध कुमार जो है ये एनटीए के नए महानिदेशक अपॉइंट हो गए हैं और एनटीए जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना करी गई थी 2017 में। नेक्स्ट आपका भारत के नए लेखा महानियंत्रक यानी कि सीजीए जो है वो कौन अपॉइंट हो गए? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट आंसर रहेगा S S Dubey. S S Dubey जो है ये इंडिया के न्यू सीजीए हैं और कौन से नंबर के सीजीए हैं तो ये आपने ध्यान में रखना है, ये है आपके 28वें नंबर के सीजीए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं तो परमाणु ऊर्जा आयोग के जो नए अध्यक्ष बन गए फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है Ajit Kumar Mohanty. Option number C एकदम करेक्ट आंसर रहेगा। परमाणु ऊर्जा आयोग जो है फ्रेंड्स इसका गठन करा गया था 3 अगस्त 1948 को। बात करें इसके हेडक्वार्टर्स की तो हेडक्वार्टर्स इसके हैं आपके मुंबई में।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आज का वो है आपका भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने? Right answer option number A है संतोष कुमार यादव। राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी 1988 में, मुख्यालय है नई दिल्ली में। नेक्स्ट आपका भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जो है फ्रेंड्स वो कौन बने? Right answer option number B है आपका अजीत डोभाल जो है फ्रेंड्स ये भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इस पद का जो गठन है फ्रेंड्स वो करा गया था 1998 में। अगर बात करें हम हमारे उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की तो उनका नाम भी आपको पता होना चाहिए। उनका नाम है पंकज कुमार सिंह। ये जो हैं ये हमारे जो हैं उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड के जो नए अध्यक्ष अपॉइंट हुए हैं उनका क्या नाम है? ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट आंसर रहेगा के वी शाहजी। नाबार्ड जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना की गई थी 1982 में, मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट आपका रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ के जो नए अध्यक्ष बने उनका क्या नाम है? Option number B right answer रहेगा समीर वी कामत। डीआरडीओ जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना 1958 को हुई थी, मुख्यालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के नए सीईओ कौन बने? Right answer option number C है अमित अग्रवाल। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। तो इसकी स्थापना 28 जनवरी 2009 को हुई थी, नई दिल्ली में मुख्यालय है। नेक्स्ट आपका भारतीय थल सेना के नए प्रमुख कौन बने? Right answer option number B है मनोज पांडे। भारतीय थल सेना से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स भारतीय थल सेना जो है इसकी स्थापना हुई थी एक अप्रैल 1895 को, मुख्यालय नई दिल्ली में है और करंट उप प्रमुख है इसके उपेंद्र द्विवेदी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, इसके बाद मैं आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट लूंगी, तो आप वीडियो के साथ बने रहिएगा। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड के जो नए अध्यक्ष बन गए हैं फ्रेंड्स उनका नाम है Sanjay Kumar Agarwal. Option number D right answer रहेगा। इसकी जो स्थापना है फ्रेंड्स सीबीआईसी की वो हुई थी फर्स्ट जैन 1964 को और नई दिल्ली में जो है इसके मुख्यालय हैं। ठीक है, तो इसी के साथ हमारा आज का इंपॉर्टेंट सेशन कंप्लीट होता है जिसमें कि एटी एमसीक्यूज भी मैंने आपको डिस्कस करवा दी। टेस्ट वाला पार्ट देख लेते हैं। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके लिए टेस्ट का है, भारतीय ओलंपिक संघ के नए सीईओ कौन बने? फोर ऑप्शंस आपके पास है, राइट आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए टेस्ट का, केंद्रीय सरकार ने जो है फ्रेंड्स भारत तिब्बत सीमा पुलिस का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया? फोर ऑप्शन आपके पास है, राइट आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे। तो अब मैं आपको बता दूं हमारी पेड eBooks के बारे में। अगर आपको हमारी पेड eBooks बाई करनी है तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं W W dot Ravi books P D F dot com के नाम से है। यहाँ पे आपको जो है लास्ट फोर मंथ्स की Current Affairs की बुक मिल जाएगी। यहाँ पे आपको जो है सेपरेटली मंथली वाइज जो है ये बुक्स मिल जाती हैं। इसके अलावा आपको इंडियन Polity की बुक मिल जाएगी, तो ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा इस लिंक को। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है लिंक रहता है, आप वहाँ से इन्हें ईजिली बाई कर सकते हैं।
इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आपको जो है इस वीडियो का फ्री पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे साथ Telegram पे जुड़ सकते हैं। Current Affairs By Ravi नाम से है। यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे current affairs की और बाकी भी फ्री पीडीएफ्स प्रोवाइड करवाई जाती हैं। अगर आपको क्विज़ लगाना है तो आप हमारे मोबाइल एप्लीकेशन पे जा सकते हैं, Ravi study I Q G K के नाम से है। यहाँ पे फ्री टेस्ट के ऑप्शन से आप फ्री क्विज लगा सकते हैं। eBooks के बारे में मैंने आपको ऊपर ही बता दिया। कमेंट सेक्शन में भी कमेंट पिन रहता है, आप वहाँ से भी इन्हें ईजिली बाई कर सकते हैं। तो चलिए अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इम्पोर्टेंट सेशन के साथ। Thank you so much for watching this video and wish you all the very best for your upcoming exams.